सलाम नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राशिद और आप देख रहे हैं टीआरएन न्यूज़। अब हमारे बीच नहीं है तभी से सारी जगह उनकी चर्चा हो रही है, उनको लेकर दुख जताया जा रहा है, हर कोई उनके लिए दुआएं कर रहा है, अपनी सांत्वनाएं दे रहा है, रिपीट अपनी सांत्वनाएं दे रहा है। इस बीच सबसे ज्यादा दुख अगर किसी को हो रहा है, एक सिद्धार्थ शुक्ला के परिवार वाले और दूसरा नाम है Shehnaaz Gill, जो कि उनकी कथित गर्लफ्रेंड है। उनको लेकर जो सबसे बड़ी बातें सामने आ रही हैं कि अब Shehnaaz Gill कहाँ हैं, तो आपको बता दें जब से Shehnaaz Gill को इस बारे में पता लगा है तभी से वो टूट चुकी हैं। उनकी फैमिली ने बताया है कि वो टूट गई है, किसी से बात नहीं कर रही, कुछ खा पी नहीं रही, बस रोए जा रही है। जब से इस बारे में पता लगा है तब से वो अपने होशो हवास में नहीं है। Shehnaaz Gill बता दें आपको कि बीते दिन तक, यानी कि बीते दिन रात तक सब कुछ ठीक था। उनके परिवार वालों ने भी बताया कि Shehnaaz Gill बीते दिन रात तक उससे बात हुई थी, सब कुछ ठीक था, लेकिन आज सुबह से जब से ये खबर चलने लगी है तभी से बस उसने सब कुछ छोड़ दिया है, खाना पीना छोड़ दिया है, बस रोए जा रही है। रोते रोते वो बेहाल है, सिर्फ सिद्धार्थ से मिलना चाह रही है और वो जहां है प्रोजेक्ट पर थी, बस वहां से निकल चुकी है और सिद्धार्थ के यहाँ पहुंच रही है, क्योंकि वो बिल्कुल भी उससे अलग नहीं रह सकती थी। उनकी जोड़ी को खूब पसंद किया जा सकता था, लेकिन सच्चाई तो अब ये है कि सिडनाज की जोड़ी अब टूट गई है और अकेली रह गई है, तो वो है Shehnaaz Gill, जो वहाँ से निकल चुकी हैं और सिद्धार्थ के घर पर पहुँचने के लिए तैयार हैं। उनके परिवार की तरफ से बयान आया है कि उन वो अकेली थी और किसी से मिल नहीं रही, कुछ खा पी नहीं रही, किसी से बात नहीं कर रही, बस सुबह से ही वो लगातार रोए जा रही है। और अब देखना है कि आखिर Shehnaaz Gill कब सामने आती हैं, कब वो अपना पहला बयान देती हैं और सिद्धार्थ के लिए क्या कहती हैं। ये सब जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए इस मामले से जुड़े रहिए टीआरएन के साथ।